Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम अपोज सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, लूजंग ओल्ड युआन के जो साउल का अटैक होता है उसे कट कर देता है। लूजंग बोलता है ओल्ड युआन ये तुम हो। तो एपिसोड नंबर 485 की स्टार्टिंग होती है। ओल्ड युआन वहां पे आ जाता है। लूजंग बोलता है मुझे माफ कर दो, मैंने नोटिस किया कि एक सोल आ रही है इस रूम में, तो मैंने ऐसे ही अटैक कर दिया उसके ऊपर, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये तुम होगे। ओल्ड युआन बोलता है कि क्या तुमने शेडो बेयरिंग स्वॉर्ड को अपना बना लिया? लूजंग बोलता है हाँ। ओल्ड युआन बोलता है तुमने कैसे किया? लूजंग बोलता है स्टार्टिंग में जो स्वॉर्ड थी वो कंटिन्यूसली मेरे माइंड के ऊपर अटैक कर रही थी, फिर वो कम्प्लीटली फ्यूज हो गई मेरी सोल के साथ जब मैंने उसे पीसेस में कट कर दिया अपने दोनों हाथों की हेल्प से। ओल्ड युआन बोलते है बस इतना सा, इतना सिंपल था? लूजंग बोलता हाँ इतना सिंपल था। वो सोच रहा होता है सिंपल क्या था इसमें, जो सोल है इस स्वॉर्ड की वो कुछ ज्यादा गंदी है, ये ऐसे ही कंटिन्यूसली मेरे ऊपर अटैक करती जा रही है, मेरे को अपनी सोल की पावर को एक्टिवेट करना पड़ा, मेरे को खुद नहीं पता कि मैं कैसे सर्वाइव कर गया हूँ। चलो खत्म हो गया है। वो जो सोल थी वो फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट हो गई और मेरी सोल के साथ मर्ज हो गई, फिर ही मैं ऐसे ही छूट पाया उससे। ओल्ड युआन बोलता है गुड, बहुत ज्यादा अच्छा। वो हंस रहा होता है और बोलता है मैं रिलीव्ड हूँ। वो वहां से गायब हो जाता है। लूजंग बाहर आ जाता है। लुयान बोलते है ब्रदर क्या तुम ठीक हो, क्या हुआ? लूजंग बोलता है नहीं, छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था मेरी cultivation में, बस अब सब कुछ ठीक हो गया है। एल्डर बोलता है ये ओरा, ये जो ओरा है इस वर्ड का, ये तो सिमिलर लग रहा है मेरे को ट्रू मीनिंग ऑफ गुडविल और मेलिस से, ऐसा लग रहा है कि ये god डोमेन से है। लूजंग बोलता है ये स्वॉर्ड मेरे को एक मास्टर ने दी है कुछ टाइम पहले। एल्डर बोलता है ये स्वॉर्ड एक पावरफुल मैन की है जो कि अदर शोर रेलम पे है। लूजंग बोलता है हाँ। लूजंग सोच रहा होता है इस स्वॉर्ड साउल के बाद मर्ज होने के बाद मैंने काफी सारे डिवाइन एबिलिटीज का पता लगा लिया है जो कि शेडो बेयरिंग स्वॉर्ड की है, पर मैं अभी भी अफेक्टेड हूँ ट्रू मीनिंग ऑफ गुडविल जो है सिमिलर ट्री की, उससे मैं भी एक्टिवेट नहीं कर पाऊंगा उन्हें, मेरे को ट्राई करना पड़ेगा जब मैं यहाँ से बाहर निकल जाऊंगा, मतलब सिमिलर ट्री इफेक्ट कर रहा है एक तरह से। से लूजंग सोच रहा होता है अब मैंने ऑब्टेन कर ली लेगेसी को और डायरेक्शन भी चेंज कर दिया god डोमेन की, तो मेरे को चिंता नहीं करनी किसी भी चीज की अभी के लिए। मैं ये सोच रहा हूँ कि डोंगफंग क्लैन का नेक्स्ट मूव क्या होगा, क्योंकि मैंने उन्हें डाउट डिस्कशन में डिफीट कर दिया है। तभी हमें चुनचुन दिखाई देता है वो माउंटेन ऑफ पनिशमेंट में होता है। हमें बताया जाता है कि जो नाइन्टी थर्ड रूल है रूलिंग स्लेट का, मुहाई जी तीन god एराज तक उसे पनिशमेंट मिलेगी, पर उस टाइम तक तो god डोमेन में जो चल रहा है वो तो खत्म हो जाएगा। चुनचुन सोच रहा होता है टाइम है रूल्स को मॉडिफाई करने के लिए ताकि मुहाई जी मेरे द्वारा हेल्प कर सके। वैसे जाता है रूलिंग स्लेट के पास, वो बोलते हैं जो नाइन्टी थर्ड रूल है, सेंट जो दूसरे सेंट के यूनिवर्सिस के ऊपर अटैक करते हैं उन्हें पनिशमेंट दी जाती है तीन सालों की, मतलब तीन god एराज की। जो रूल्स है उन्हें मैं ही लिखूंगा, कौन मेरे को अपोज करेगा। वो ऐसे चेंज करने लग पड़ता है। वो तीन god एराज से सिर्फ तीन साल कर देता है पनिशमेंट को, और वो जो रूल होता है वो फिर चेंज हो जाता है। ऐसे थंडर रिमूव हो जाती है, मुँह है जी अंदर होता है, बोलता है ब्रदर चुनचुन ये तुम हो? चुनचुन बोलता है कि मैंने रूल को चेंज कर दिया रूलिंग स्लेट के। मोहा जी बोलता है क्या? मोहा जी बोलता है ब्रदर चुनचुन तुमने इतना क्यों किया मेरे लिए? चुनचुन बोलता है तुमने सेंस किया होगा है ना, कुछ शोक आया था god डोमेन में कुछ टाइम पहले, जैसे कि हुआ ऐसा लग रहा है कि god डोमेन अब क्रैश नहीं करेगी, तो हमें पहले इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, चिंता मत करो।
अगर god डोमेन क्रैश भी कर जाएगी तो हम रूल्स को चेंज कर सकते हैं स्लेट में और अपने जो लोग हैं उन्हें यूनिवर्स में डाल सकते हैं। तो जितने भी यूनिवर्सिटीज है god डोमेन में जो लगे हुए हैं हमारे, वो मदर वर्ल्ड में जा सकते हैं। मोहे जी बोलता है तो मुझे क्या करना है? चुनचुन बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम एबिस डीमन रीजन को कंट्रोल करो मतलब मेरी हेल्प करो उसको कंट्रोल करने के लिए। जो पावर है एबिस डीमन रीजन की, वो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है, वो पूरे एंटायर god डोमेन को डिस्ट्रॉय कर सकती है। मोहे जी बोलता है एबिस को कंट्रोल करना, उस एरिया में काउंटलेस इविल फेथ जो है god डोमेन की, वो काफी लंबे टाइम से गैदर हो रही हैं कि हम सचमुच कंट्रोल कर पाएंगे उसे। चुनचुन बोलता है कि जुआनियन गार्ड्स हमारी हेल्प करेंगे। टाइम बहुत ज़्यादा जल्दी बीतता है, अगर हम अपना एक्शन अभी नहीं लेंगे तो लू क्लैन जो होगा वो अपना मूव लेगा जल्दी, नहीं तो बाद में। लूशु भी मेरे को लगता है कि जल्दी मूव करेगी। मोहा जी ऐसे चुप होता है, फिर बोलता है कि वेल, वो सोच रहा होता है कि चाहे टैलेंट की बात की जाए, स्कीमिंग की बात की जाए या फिर स्ट्रेंथ की बात की जाए, ब्रदर चुनचुन हमेशा फर्स्ट क्लास था god डोमेन में, पर वो ओवरकम नहीं कर पाया अपने लव को। उस ली वुमन के ऑलरेडी चिल्ड्रंस हैं लूजायो के साथ, तो अभी मूव ऑन क्यों नहीं कर पा रहा है? चलो क्या ही कर सकते हैं। वैसे ब्रदर चुनचुन ने कभी भी अपने प्रॉमिस नहीं तोड़े हमारे साथ, हम बस इसकी साइड में रहना है। एटलीस्ट लू क्लैन और लूजेंग हमारे कॉमन एनिमीज हैं। वेल प्यार का चक्कर बाबू भैया। मोहाई जी बोलता है तो क्या हम एबिस डीमन रीजन की तरफ चल पड़े हैं इमीडिएटली? चुनचुन बोलता है नहीं अभी नहीं, एबिस डीमन रीजन को कॉन्कर करने के लिए हमें काफी ज्यादा लोग चाहिए और वो ऐसे होने चाहिए कि जिन्हें बैटल की आदत हो। तुम वापस जाओ पहले मू क्लैन में और सुटेबल कैंडिडेट्स को फाइंड करो, उन्हें टेस्ट करो और फिर राइट टाइम का इंतजार करो। मोहाई जी बोलते ब्रदर चुनचुन इसका मतलब कि सब कुछ प्लान कर लिया गया है। चुनचुन बोलता हाँ, मैं डोंगफांग टाइक्विंग को पूछ लिया है ताकि वो ग्रेट परफेक्शन टू गॉड्स को वर्लपूल फॉरेस्ट की तरफ लेके जाए, इससे उन्हें थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो जाएगा एबिस डीमन रीजन को अटैक करने के लिए। सेकंड ये है कि अगर वो वर्लपूल फॉरेस्ट को कॉन्कर कर लेंगे तो इससे हमारी एनिमी की पावर ही कमजोर होगी। हमें वर्लपूल फॉरेस्ट का सीन दिखाया था, वहाँ पे एक बर्ड आ रहे होते हैं कुछ। टाइक्विंग बोलता है जो पावर है ये जो फायर बॉल्स ये शूट करेंगे birds, great perfection two god के फायर डिवाइन डाओ की पावर के इक्विवेलेंट है। फॉर्मेशन को होल्ड करना, इन्हें मार देना उससे पहले जब तक ये ऐसे फायर बॉल्स शूट करते हैं उससे पहले। एक मार्शल आर्टिस्ट आगे की तरफ जाता है और उस बर्ड को कट कर देता है, मतलब ऐसे कट मारता है। वो जो बर्ड होती है वो अपने पूंछ से उसे मारती है, मतलब उसकी पूंछ एक स्कॉर्पिकॉन की तरह, बिच्छू की तरह, वो पॉइजन से कवर हो जाती है उसकी बॉडी और वो नीचे गिर जाता है। टाइक्विंग बोलता है ध्यान से, पॉइजन स्टिंग है इनकी टेल के ऊपर, जो रेस्क्यू कर सकते हैं वो एंटीडोट दो जल्दी से। वो टाइम वहां पे जाता है और उसको एंटीडोट खिला देता है। तभी जो बर्ड होते हैं वो पीछे से फायर बॉल्स को शूट कर देते हैं। एक मार्शल आर्टिस्ट बोलता है ध्यान से। वो टाइमिंग प्रोफाउंड थंडर डिवाइन और थंडर एनाहिलेशन को यूज करता है, उन बॉल्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। यिंग शांति की सांस लेता है और बोलता है ये कुछ ज्यादा डेंजरस था। यिंग सोच रहा होता है कि वैसे तो डिफिकल्ट है वर्लपूल बर्ड से डील करना, पर आगे जाके और तीन खतरनाक बीस्ट मिलेंगे हमें। जैसे कि ब्रदर टाइक्विंग ने बोला अगर हम कंट्रोल करना चाहते हैं वर्लपूल फॉरेस्ट को तो हमें चार सेक्रेड बीस्ट को मारना पड़ेगा वर्लपूल फॉरेस्ट के और उनके ट्रेजर्स को ऑब्टेन करना पड़ेगा। फिर सेंटर में जाना है फॉरेस्ट के और इनहेरिटेंस को ओपन करना है, रिंग ऑफ टेन थाउजेंड बीस्ट को ऑब्टेन करना है, उसी से हम कंट्रोल कर सकते हैं। टाइक्विंग एक फायर बॉल को डिस्ट्रॉय करता है और बोलता है कि रुक जाओ, ऐसा लग रहा है कोई आ रहा है। यिंग बोलता है कि ये गुबाई के दो डिस्पल्स हैं, ये इस टाइम पे क्यों आए? जो सेकंड सीनियर ब्रदर होता है वो बोलता है यो तुम लोग डोंगफंग क्लैन के नहीं हो। वो टियानमिंग ऊपर की तरफ देख रहा होता है और सोचता है कि अच्छा ये Luo Zhang के सीनियर ब्रदर्स जिंगवुहान और यून शन शेंगफेंग। एक बर्ड अपने मुंह में एनर्जी गैदर कर रही होती है। टाइकिंग बोलते हैं नहीं ये सही नहीं है, वर्लपूल बर्ड जो है ये मेरे को लग रहा है कि काफी ज्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी को एक्यूमुलेट कर रही है। अगर ये हेवन डिवोवरिंग फायर बॉल को बाहर निकाल देगी तो कॉन्सिक्वेंसेस कुछ ज्यादा ही होंगी, हम सभी मर जाएंगे यहाँ पे। अभी क्रिटिकल मोमेंट है, मैं पहले इस वर्लपूल फॉरेस्ट को सप्रेस करता हूँ। डोंगफंग यिंग तुम कुछ मेंबर्स को लेके जाओ और उन दोनों को रोको। यिंग बोलते ठीक है। डोंगफंग टाइकिंग डिवाइन बाइंडिंग डिस्क को यूज कर रहा होता है। यिंग ऐसे हवा में होकर बोलता है कि तुम दोनों अगर तुम स्मार्ट हो तो यहाँ से चले जाओ, हम सिर्फ वर्लपूल बर्ड के लिए यहाँ पे आए हैं, हम किसी भी ट्रबल को नहीं ढूंढ रहे हैं। सेकंड ब्रदर बोलता है कि तुम हमारी टेरिटरी में आए हो, तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम ऐसा बोल रहे हो कि तुम यहाँ पे किसी भी तरह का ट्रबल कोज नहीं करोगे। वो हुआ टियानमिंग की तरफ देखता है और बोलता है कि और तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम एक टॉप रैंक ट्रू god को यहाँ पे लाए हो, चलो इसके साथ स्टार्ट करते हैं। सेकंड ब्रदर हुआ टियानमिंग की तरफ अटैक कर देता है। वो बोलता है कि तुम जरा बुरे नहीं, तुम मेरे अटैक को डोज कर सकते हो। वो टियानमिंग सोच रहा होता है कि मुझे इन्हें बताना पड़ेगा कि मैं Luo Zhang की साइड में हूँ, वरना चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी। जो एल्डर ब्रदर होता है वो अपने विप को भेजता है और तीन मार्शल आर्टिस्ट को बांध देता है। यिंग अपनी फ्लेजिंग फायर डिवाइन डाव को यूज करता है। सीनियर ब्रदर उसे ऐसे ही खत्म कर देता है। वो टियानमिंग सोच रहा था मैं समझ गया हूँ, जिंगवुहान दो सालों से Luo Zhang के मॉडल मेंशन में होगा। मैंने Luo Zhang को प्रिमिडल बिगनिंग स्वॉर्ड टेक्निक सिखाई है, मैं ये सोच रहा हूँ कि ये समझ पाएगा कि नहीं। वो टियानमिंग अपने प्रिमिडल बिगनिंग स्वॉर्ड टेक्निक को यूज करता है। सीनियर ब्रदर बोलता है क्या प्रिमिडल बिगनिंग स्वॉर्ड टेक्निक? मैंने देखा कि Luo Zhang काफी ज्यादा टाइम इसे प्रैक्टिस करता है। उसने बोला कि ये चीयू की लेगेसी है और उसके बेस्ट फ्रेंड ने इसे सिखाई है। तो अच्छा ये भी सेंट लू जायो ने सेंड किया है और उनका एक डाउजी है। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि एक डोंगफंग क्लैन में घूम रहा है। सेकंड ब्रदर बोलता है कि बास्टर्ड क्या तुम मेरे को नीचे दिखा रहे हो, मैं बिलीव नहीं कर सकता हूँ कि तुम्हारे पास टाइम है दूसरों की हेल्प करने का। वैसे अपने पपेट्स को आगे की तरफ भेजता है। वो टाइम सोच रहा होता है कि जैसे कि रूमर्स है वैसे ही है, ये यूशन शेंगफेंग कुछ ज्यादा बेवकूफ है, ये मेरे को समझ ही नहीं पा रहा है। मैं ये होप करता हूँ कि सीनियर ब्रदर ने नोटिस कर लिया होगा। अभी के लिए चलो इसके पपेट्स को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता हूँ। वो प्रोफाउंड थंडर डिवाइन और थंडर रिवर्सल को यूज करता है और उन पपेट्स की तरफ भेजता है थंडर को। वो तीनों पपेट्स ऐसे ही रुक जाते हैं वहाँ पे। सेकंड ब्रदर को ज्यादा हैरान होता है, रोते हुए बोल रहा होता है मेरे पपेट्स, मैंने इतने ज्यादा टाइम मंथ काम किए थे इनके ऊपर। वो गुस्से से आगे की तरफ जा रहा होता है अटैक करने के लिए और बोलता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मेरे पपेट्स को तोड़ दिया, मैं तो मार दूंगा। वो टियानमिंग ऐसे भाग रहा होता है। सीनियर ब्रदर सोच रहा होता है कि नहीं, जो मेरा स्टूपिड ब्रदर है ये तो सीरियस होने वाला है, मेरे को रोकना पड़ेगा इसे। एल्डर ब्रदर सोच रहा होता अगर मैं इसे ऐसे रोक लूंगा तो मैं इसकी आइडेंटिटी को एक्सपोज कर दूंगा, चलो मैं पहले स्ट्राइक करता हूँ। वो अपनी विप से अटैक करता है और वो हुआ टियानमिंग की स्वॉर्ड में लगती है। जिंगवुहान बोलता है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि डोंगफंग रैंक का जो मतलब क्लैन का टॉप रैंक ट्रू god है वो इतनी ज्यादा अच्छी स्वॉर्डमैनशिप होगी उसकी, पर ऐसे ही कर सकते तुम। वो सोच रहा होता है कि मेरे को इसे पहले खींचना पड़ेगा ताकि मेरे पास चांस ऑफ स्टूपिड ब्रदर को थोड़ा सा बताने के लिए। वो टियानमिंग थोड़ा पीछे जाके गिरता है। वो सोच रहा था ऐसा लग रहा है कि यूशन शैंगफैंग ने समझ लिया कि मैं कौन हूँ। वो बोलता है दूसरा कि ब्रदर तुम इसकी हेल्प क्यों कर रहे हो, तुम ये सोच रहे हो कि मैं टॉप रैंक ट्रू god को नहीं हरा पाऊंगा, मतलब तुम मेरी हेल्प क्यों करने लगे हो यहाँ पे। सीनियर ब्रदर बोलता है कि तुम बेवकूफ हो क्या, ये जो इंसान है ये हमारे लिटिल ब्रदर का फ्रेंड है, तुम देख नहीं सकते इसकी स्वॉर्डमैनशिप जो इसने यूज की, ये डोंगफांग क्लैन में घूम रहा है, ज्यादा मत मारना इसे वरना सिचुएशन खराब हो जाएगी। वो बोलते है कि क्या, पर इसने मेरे पपेट्स को तोड़ा है। एल्डर ब्रदर बोलते हैं कि इसने सिर्फ प्रोफाउंड थंडर डिवाइन डाउ को तुम्हारे पपेट्स को कंट्रोल करने के लिए यूज किया, तुम बाद में रिस्टोर कर सकते हो इन्हें। सेकंड ब्रदर बोलता है तो अच्छा ऐसी बात है। जिंक बोलता है कि दो ग्रेट परफेक्शन ट्रू god एक टॉप रैंक ट्रू god से फाइट कर रहे हैं, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम इसे बुली कर रहे हो। डोंगफांग टाइक्विंग बोलता है कि जो वर्लपूल वर्ड है, बर्ड है, इसे मैंने टेम्परेली सप्रेस कर दिया है, अब ये टाइम है कि मैं इन बदतमीज चूहों को खत्म कर दूं। वो अपने big dipper golden destroying palm को यूज करते हैं एल्डर ब्रदर की तरफ। सो गाइस एपिसोड नंबर 485 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, फिर भी लाइक कर दो, शेयर कर दो, साथ कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी। सब्सक्राइब।